नमस्कार बच्चों, आप कैसे हैं? घर में सकुशल है ना? मैं हूं बी श्रीनिवास, खम्मम जिला पेनुबल्ली मंडल के चिंतागुड़म उन्नत पाठशाला में हिंदी अध्यापक हूं। हम पिछले दो सत्रों में neethi dohe नामक पाठ के अंतर्गत रहीम और बिहारी के दोहे पढ़ चुके हैं। अब उस पाठ से संबंधित कुछ कार्य करेंगे। पहले देखिए अर्थग्राह्यता प्रतिक्रिया। इसके अंतर्गत कुछ प्रश्न दिए गए हैं। पहले आ भाग में देखिए, प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, नीति वचनों का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव होता है? मैं पहले ही बताया है नीति वचनों का हमारे जीवन पर क्या प्रभाव होता है, इसके बारे में बताया है। फिर एक बार सुनिए। नीति वचनों का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव होता है। मन को अच्छे कार्यों पर केंद्रित करके सन्मार्ग पर चल सकते हैं। हमारे जीवन में बहुत परिवर्तन होते हैं। नैतिक भावनाओं का विकास होता है। बुरी आदतों को छोड़ सकते हैं। जीवन सार्थक बना सकते हैं। समाज में अच्छे नागरिक कहलाते हैं। अब देखेंगे दूसरा प्रश्न, मनुष्य को विनम्र क्यों रहना चाहिए? हम दोहे में पढ़ चुके हैं, मनुष्य को विनम्र रहना चाहिए क्योंकि विनम्रता से ही वह जीवन में उन्नति पाता है, सबका आदर सम्मान प्राप्त करता है। इसलिए मनुष्य को विनम्र रहना चाहिए। अब आ भाग में देखिए, पाठ पढ़िए, अभ्यास कार्य कीजिए।
इसमें पहला प्रश्न है, पाठ से ध्वनि साम्य वाले शब्द चुनकर लिखिए, जैसे रीत, मीत। ध्वनि साम्य, इसका अर्थ है एक जैसे उच्चरित होने वाले शब्द, यानी सुनने में एक जैसे ध्वनित होने वाले शब्दों को ध्वनि साम्य शब्द कहते हैं। देखिए, रीत, मीत एक जैसे ध्वनित होते हैं। उसी प्रकार दोहों में देखें तो आखिरी शब्द देखिए, हर पंक्ति के आखिरी शब्द। दूसरे दोहे में सून, चून, ये दोनों ध्वनि साम्य शब्द हैं। और तीसरे दोहे में अधिकाय, बौराय, ये दोनों ध्वनि साम्य शब्द हैं। और चौथे दोहे में देखें तो जोय, होय, ये दोनों एक जैसे ध्वनित होते हैं। और इसके बाद दूसरा प्रश्न, रहीम के दोहे में पानी शब्द का प्रयोग कितनी बार हुआ है, उसके अलग अलग अर्थ क्या है? हम पढ़ चुके हैं रहीम के दोहे में पानी शब्द, यह शब्द का तीन बार प्रयोग हुआ है। कितनी बार प्रयोग हुआ है? तीन बार प्रयोग हुआ है। तीन बार तीन अर्थों में, एक ही शब्द के तीन अर्थों में प्रयोग किया गया है। क्या है उसके अलग अलग अर्थ? एक अर्थ है प्रतिष्ठा या इज्जत, दूसरा है चमक और तीसरा है जल। ये तीनों अर्थों में पानी शब्द का प्रयोग किया गया है। और ई भाग में देखेंगे, भाव स्पष्ट कीजिए। यहाँ पर एक दोहा दिया गया है, उसका भाव स्पष्ट करने के लिए पूछा गया। पहला, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून। यहाँ पर रहीम क्या कहते हैं? पानी के महत्व के बारे में बता रहे हैं। हमको पानी रखना आवश्यक है, पानी के बिना सब व्यर्थ है।
पानी चला गया तो मोती, मनुष्य और चूना बचते नहीं हैं। पानी अर्थात चमक जाने से मोती बचता नहीं, व्यर्थ होता है। और पानी अर्थात प्रतिष्ठा के चले जाने से मनुष्य नहीं रहता। और तीसरा पानी अर्थात जल के ना रहने से चूना व्यर्थ हो जाता। इसलिए हर एक को पानी रखना आवश्यक है। और दूसरा देखिए, कनक कनक तय सौगुनी मादकता अधिकाय, उही खाए बौराई जग इहिम पाए बौराए। इसका भाव क्या है? यहाँ पर कनक कनक दो एक ही जैसे शब्द हैं। पहले कनक का अर्थ है सोना और दूसरे कनक का अर्थ है धतूरा। सोना धतूरे की अपेक्षा सौ गुना अधिक नशीला होता है। धतूरे को खाने से व्यक्ति उन्माद बनता है, जबकि सोने को पाने मात्र से व्यक्ति उन्माद होता है। यानी धन संपत्ति या सोना रखने से व्यक्ति उन्माद जैसे व्यवहार करता है। और इसके बाद देखेंगे अर्धग्राह्यता प्रतिक्रिया। आ, हो गया ना, अभिव्यक्ति सृजनात्मकता। पहले आ भाग में देखेंगे। इन प्रश्नों के उत्तर तीन चार पंक्तियों में लिखिए। यहाँ पर दो प्रश्न दिए गए हैं इस भाग के अंतर्गत। पहला प्रश्न देखेंगे, अच्छे मित्र की क्या विशेषता है? क्या पूछा गया है? अच्छे मित्र की क्या विशेषता है? अच्छे मित्र अच्छे मित्र की विशेषता यह है कि विपत्ति के समय वह हमारे साथ रहता है, अपना हाथ बांटकर सहायता करता है, हमारी बाधाओं को मिटाने का प्रयास करता है। विपत्ति में जो हमारे साथ देता है वही सच्चा मित्र है। अब दूसरा प्रश्न, बिहारी ने सोने की तुलना धतूरे से क्यों की होगी? उस दोहे में बिहारी ने सोने की तुलना धतूरे से की है, क्यों? क्यों की होगी? बिहारी ने सोने की तुलना धतूरे से इसलिए की होगी कि दोनों नशीली चीजें हैं, व्यक्ति को उन्माद बनाते हैं। धतूरे को खाने पर व्यक्ति उन्माद होता है, लेकिन सोने को तो पाकर ही व्यक्ति उन्मत्त हो जाता है। दोनों चीजें नशीले होने के कारण बिहारी ने इस दोहे के अंतर्गत सोने की तुलना धतूरे से की होगी। और आ भाग में देखेंगे क्या पूछा गया इसमें, किन्हीं दो दोहों का भाव अपने शब्दों में लिखिए। पाठ में आप चार दोहे पढ़ चुके हैं इस पाठ के अंतर्गत। उन चार दोहों में से किन्हीं दो दोहों का भाव अपनी ओर से अपने शब्दों में लिखना चाहिए। किन्हीं दो दोहों को चयन करके उनका भाव लिखना चाहिए। और ई भाग में देखेंगे, पाठ में दिए गए दोहों के आधार पर कुछ सूक्तियां लिखिए। पाठ में दिए गए दोहों के आधार पर कुछ सूक्तियां लिखिए। दोहे नीतिपरक है, इसलिए हम उन दोहों से कुछ सूक्तियां बना सकते हैं। उदाहरण के लिए कुछ सूक्तियां मैं बताता हूं, उसी प्रकार की सूक्तियां आप ही बन लीजिए, बना लीजिए और सुनिए। व्यक्ति को अपनी प्रतिष्ठा बनाए रखनी चाहिए। विपत्ति सच्चे मित्र की पहचान करती है। उन्माद बनाने वाली चीजों से दूर रहना चाहिए। विनम्रता से व्यक्ति गौरव प्राप्त करता है। विनम्र व्यक्ति महान बनता है।
इस प्रकार की सूक्तियां हम उन दोहों से बना सकते हैं। आप भी सोचिए और और कुछ सूक्तियां बनाने की कोशिश कीजिए। और ई भाग में देखेंगे अब। पाठ में दिए गए दोहों में आपको कौन सा दोहा बहुत अच्छा लगा, क्यों? पाठ में चार दोहे दिए गए हैं, उन चार दोहों में से आपको कौन सा दोहा अच्छा लगा चुनकर लिखिए और क्यों क्यों अच्छा लगा इसका कारण भी लिखिए। उसके बाद अब चलेंगे भाषा की बात की ओर। पहले आ भाग में देखेंगे। अर्थ के अनुसार बेमेल शब्द पहचानिए। यहाँ पर चार चार शब्द दिए गए हैं, उन चार शब्दों में बेमेल शब्द को पहचानना है। बेमेल का मतलब तीन शब्द एक जैसे होते हैं अर्थ की दृष्टि से और एक शब्द अलग होता है, उस शब्द को हम पहचानना है। देखिए, पहला नीर, पीर, जल, पानी। ये चार शब्दों में नीर, जल, पानी ये तीनों शब्द एक ही अर्थ देने वाले शब्द है। अलग शब्द है पीर। बेमेल शब्द क्या है इनमें? पीर। और दूसरा मीत, रीत, मित्र, दोस्त। इन चारों शब्दों में मीत, मित्र, दोस्त ये तीनों शब्द एक ही अर्थ देने वाले शब्द है। बेमेल शब्द क्या है फिर इसमें? रीत। अब तीसरा देखेंगे, जग, संसार, विश्व, मग। ये तीनों शब्दों में, ये चार शब्दों में जग, संसार, विश्व ये तीन शब्द एक ही अर्थ देने वाले शब्द हैं और बेमेल शब्द हैं मग।
और आ की भाग में चलेंगे। संपत्ति, विपत्ति, गति, इन तीनों शब्दों के समानार्थी शब्द लिखिए पूछा गया। और ई भाग में मनुष्य, समाज, जल, ये तीनों शब्दों में अक्षर दोष है, यानी वर्तनी की दोष है। इस वर्तनी को सुधार कर लिखिए, सही शब्द लिखना है। और ई भाग में देखें तो लौकिक, दूसरा नैतिक और तीसरा पौराणिक। क्या करना है इन शब्दों को? सूचना देखिए, वाक्य प्रयोग कीजिए। इन तीनों शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग करना है। फिर एक बार पहला अंश देखेंगे, यहाँ पर उत्तर भी लिखा हुआ है, ध्यान से देखिए। अर्थ के अनुसार बेमेल शब्द पहचानिए। पहला नीर, पीर, जल, पानी, इन चारों शब्दों में बेमेल शब्द पीर है। दूसरा मीत, रीत, मित्र, दोस्त, इन चारों शब्दों में बेमेल शब्द रीत है। और तीसरा जग, संसार, विश्व, मग, ये चारों शब्दों में बेमेल शब्द मग है। और आ भाग में चलेंगे, समानार्थी शब्द लिखिए। पहला है संपत्ति, इसका समानार्थी शब्द देखिए, संपदा, धन, ऐश्वर्य। और दूसरा शब्द है विपत्ति। विपत्ति का अर्थ क्या है? समानार्थी शब्द देखिए, कष्ट, आपत्ति, संकट। और तीसरा शब्द गति, इसके समानार्थी शब्द चलन, उपाय, रास्ता। लिख लीजिए अपनी अभ्यास पुस्तिका में। अब चलेंगे अगली अंश की ओर। ई भाग में वर्तनी सुधार कर लिखिए।
एक अक्षर गलत होता है, इसमें अक्षर दोष होता है, इसको सुधार कर लिखना है। पहले शब्द में देखिए मनुष्य, वहां पर सा के स्थान पर शा की मात्रा होनी चाहिए। मनुष्य, इसमें दोष है। सही शब्द क्या है? मनुष्य। और दूसरा समाज, यहाँ पर महाप्राण झ लिखा हुआ है, यह गलत है। इसको सुधारने पर समाज, सही शब्द क्या है? समाज। और तीसरा शब्द है झल, इसमें भी महाप्राण झ लिखा है, लिखा हुआ है, यह दोष है। सही शब्द क्या है? अल्प प्राण ज, जल सही शब्द है। और ई भाग में चलेंगे। वाक्य प्रयोग कीजिए। तीन शब्द दिए गए हैं, लौकिक, नैतिक, पौराणिक। लौकिक शब्द का वाक्य प्रयोग करने का प्रयास करेंगे। आप अपनी ओर से इस शब्द का वाक्य प्रयोग करना चाहिए, यह केवल उदाहरण के लिए ही है। लौकिक शब्द का वाक्य प्रयोग देखें तो धन दौलत से लौकिक आनंद ही प्राप्त होता है। धन दौलत से लौकिक आनंद ही प्राप्त होता है। और दूसरा शब्द है नैतिक। बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास करना बड़ों का काम है। बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास करना बड़ों का काम है। और तीसरा शब्द है पौराणिक। इस शब्द का वाक्य प्रयोग के लिए एक उदाहरण देखिए। मुझे पौराणिक नाटक बहुत पसंद है। मुझे पौराणिक नाटक बहुत पसंद है। इस प्रकार शब्दों को वाक्य प्रयोग कर सकते हैं। इन तीनों शब्दों में और एक व्याकरणांश पूछा जा सकता है।
क्या है कि लौकिक शब्द में प्रत्यय क्या है, ऐसा पूछा जाता है। तो लौकिक में प्रत्यय क्या है? इक। ये प्रत्यय का अर्थ क्या है? जो शब्दांश शब्द के अंत में जुड़कर उस शब्द के अर्थ में परिवर्तन लाते हैं, उस शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। प्रत्यय कहाँ जुड़ता है? शब्द के अंत में। आप यह भी सुने होंगे उपसर्ग। उपसर्ग शब्द के पहले, शब्द के आगे जुड़कर उस शब्द में परिवर्तन लाता है। यहाँ पर ये तीनों शब्दों में प्रत्यय है। लौकिक शब्द में प्रत्यय क्या है? इक। लोक प्लस इक लौकिक बनता है। और उसी प्रकार नैतिक शब्द लिया तो इसमें भी इक प्रत्यय जोड़ा गया है। नैतिक शब्द में प्रत्यय क्या है? इक। नीति प्लस इक, ऐसा अलग कर सकते हैं इस शब्द को। नीति प्लस इक नैतिक बनता है, इसलिए नैतिक शब्द में इक प्रत्यय है। और तीसरा शब्द है पौराणिक। पौराणिक शब्द में भी इक प्रत्यय जोड़ा गया है। पौराणिक शब्द में प्रत्यय क्या है? इक है। पुराण प्लस इक दोनों मिलके पौराणिक बन गया है, इसलिए पौराणिक शब्द में प्रत्यय क्या है? इक। बच्चों, आप सबको यह पाठ समझ में आ गया। मैं समझता हूँ कि आप सबको यह पाठ बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। और कोई संदेह हो तो अपने अध्यापकों से चर्चा कीजिए, अपने मित्रों से चर्चा कीजिए और पाठ से संबंधित सभी कार्य अपनी अपनी अभ्यास पुस्तिकाओं में लिख लीजिए और अपने अध्यापकों को दिखाइए। और इस पाठ का अभ्यास करके इस पाठ से जो, इस पाठ का जो उद्देश्य है नीति को बोध करना, इस पाठ पढ़ने के बाद आप सब नीति वाक्यों को, नीति वचनों का अनुसरण करना चाहिए और अपना अपना जीवन सार्थक बनाना चाहिए। आप सबको धन्यवाद।
बंद।